तो अब तक कोरोना संक्रमण से अछूते रहे सिरोही जिले में भी वायरस ने आखिरकार दस्तक दे ही दी है। जिला मुख्यालय से पांच किलोमीटर दूर गांव नयाखेड़ा में अहमदाबाद से आया एक युवक कोरोना पॉजिटिव मिला है, जिसे चिकित्सा विभाग ने आइसोलेशन वार्ड में भर्ती करवाया है। आपको बता दें कि 2 मई को एक प्रवासी युवक कोरोना के रेड जोन गुजरात के अहमदाबाद से निजी बस से नया खेड़ा आया था, जिसकी तबीयत खराब होने पर चिकित्सा विभाग की टीम मौके पर पहुंची और युवक के सैंपल लेकर जांच के लिए भेजे, जिसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई। तो प्रशासन हरकत में आ गया। फिलहाल संक्रमित युवक के संपर्क में आने वालों को चिन्हित किया जा रहा है। जिस बस से युवक सिरोही आया उस बस को सील कर दिया गया है। बस में जमोतरा, बरलूट और नवारा गांव के प्रवासी आए थे, उन सभी को भी चिन्हित किया जा रहा है।